Hello Everyone, Good Morning and Welcome to Crazy Birds and Animals इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेर करने जा रही हूँ Complete Malting Process of Parrot पूरा Malting का साइकल दिखाने जा रही हूँ स्टार्टिंग से लेकर एंड तक तो वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि बहुत ही informative होने वाला है Parrots एक बहुत एक खुबसूरत क्रियेचर है नेचर का ये वीडियो में आप लोग Complete Malting Cycle देखेंगे Indian Wringing Parrot का स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप लोग ये भी देखेंगे कि Malting होता क्या है Parrot को ये क्यों होता है, कब होता है, Malting एंड किस महीने में होता है इस दोरान क्या क्या करना चाहिए, कैसे ख्याल रखना चाहिए, A to Z Complete Information देने वाली हूँ तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए, Let's Get Started सबसे पहले बात करते है, Malting होता क्या है Malting एक नाचरल प्रोसेस है, जहां Parrots के पुराने Feathers ज़र जाते है और नए Feathers grow होते है, Empty Follicle से जिसको Pin Feathers भी बोलते है इस प्रोसेस को Malting बोलते है Generally Malting स्टार्ट होता है June के Mid Month से However, यह differ भी कर सकता है, August या फिर September से भी स्टार्ट हो सकता है सारे Parrots को अलग-अलग टाइम पे होने का एक-दू महीना डिफर कर सकता है मेरे मिठू को Malting first week of August से स्टार्ट हुआ था और कुछ इस टाइप का देखने लगेगा, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख पा रहे हैं इस दौरान होता क्या है? Parrots की old feathers धीरे-धीरे ज़डने लगते हैं और new feathers grow होते हैं, जिसको pin feathers बोलते हैं Parrot के head area में और big की आसपा spin feathers visible है Malting process में Parrot का behavior change हो जाता है जैसे कि Parrot aggressive भी हो जाता है, तो कभी कबार बहुत सांत रहता है Parrot का feathers ज्यादा ज़डना स्टार्ट हो जाता है, पहले के मताबिक Malting process एक से डेड़ महीने का होता है थोड़ा बहुत differ भी कर सकता है, दो महीने या धाई महीने तक भी जा सकता है फर्ज में इधर उधर बहुत सारे feathers किरे हुए नजर आएंगे तो समझ जाएए आपका Parrot malting process में है Parrots इस cycle में बहुत ज़्यादा सोना पसंद करते हैं तो Parrots को सोते वक्त या रेस्ट लेते वक्त कभी भी disturb ना करें Parrots इस process में अपने feathers को बहुत ज़्यादा खुजलाते हैं इचिंग करते हैं और ये completely normal है, सारे parrots को ऐसा होता है खुजलाते वक्त dead cells या dead skin पैरोट के feathers से गिरते हैं और white color का, चूंकि बहुत ज़्यादा energy लगता है new feathers को grow करने में इसलिए इस time पैरोट्स पहले के मताबिक खाना भी ज़्यादा खाते हैं हमेशा ध्यान रखे, पैरोट्स को healthy diet दे और ज़्यादा amount में खाना दे इस वक्त साथ ही साथ, nuts, dry fruits ये सब भी दे week में दो बार बात दे सकते हैं पैरोट्स को, अगर पैरोट्स को बात लेने में interest नहीं है तो जबर्दस्ती या forcefully बात ना दे जैसे जैसे time बीटता है, वैसे वैसे pin feathers clearly visible होने लगता है पैरोट्स dull and pale दिखने लगते हैं wing feathers के साथ-साथ tail feathers भी जढ़ने लगते हैं इस वक्त पैरोट्स इंसानों के साथ ज़्यादा interact करना पसंद नहीं करते हैं most of the time, hiring space में रहना पसंद करते हैं कप्रे से एक-दो hiring space बना दिजे ताकि पैरोट्स peacefully rest कर सके, सो सके या बैट सके धीरे धीरे आपको नज़र आएगा, पैरोट का feathers का volume decrease हो रहा है specially head area में, malting process के दौरान, पैरोट्स को ज़्यादा touch ना करे irritate हो जाते हैं पैरोट, जैसे-जैसे malting cycle end होता है, वैसे-वैसे पैरोट्स के सारे new feathers grow होते हैं, वापस से धीरी-धीरी normal life में आने लगते हैं पैरोट्स पहले जैसे active, beautiful and energetic हो जाते हैं last week of September तक, malting cycle पैरोट का end हो जाता है, हाँ, थोड़ा बहुत differ कर सकता है I hope इस वीडियो को सुनने के बाद और देखने के बाद आपके face में एक smile आया होगा, आपका पैरोट safe and normal है complete malting cycle के बारे में अगर information मिला तो like करना ना भूले, नए है चानल पर तो subscribe कर लिजे, instagram में follow कर सकते हैं Instagram ID है crazy birds and animals, मैं जल्द ही मिलूंगी next informative वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाई